मान्य अद्यक्षा महोदया आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का शीर्शक है चोथी पास राजा आपने बच्पन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनियोंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये कैसे राजा की कहानी है अध्यक्षा महोदया जो अनपड़ था चोथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत ज़ादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना ब्रष्टाचारी था इतना ब्रष्टाचारी राजा था ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्छी ने कहा गाउं में जोच्छी होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोग्षी ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतने गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा सम्राट बनेगा तो उसमें का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा संब्राट बनेगा बेटा धी-धीरे बड़ा हुने लगा scole, गाउं का ही scole था scole जाता था उसका पढ़ने वढ़ने में मन नी लगता था तो छौती के बाद उसने किसी तरह से चौथी करी चौथी के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया गाउं के पास एक रेलवे स्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़का वाँ स्टेशन पे चाय बेचता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शौक था सारे गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता आसपास के गाउं के भी कठा कर लेता सामने वो खाट डाल लेता उस पे चड़ जाता और भाशन देता धीरे धीरे आसपास के गाउं के लड़के भी कठ्थे हो गए जिस में जिस भी चीज में भाशन देता है, एक बार शुरूव हो जातो तो बंदी नी होता। अब जोट्शी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ, बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन गिया। पूरे देश में उसका नाम होगया चौथी पास राजा, लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे, अब उसे आता जा तो कुछ था नहीं, पढ़ा लिखा था नहीं, अफसर आते, कुछ-कुछ अंगरेजी में चपर-चपर करते उसको समझ नहीं आता, अफसर जो मर्जी उस साइन कराके लिए, अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी, कि मैं पूछूंगा तो उनको लगेगा अनपड़ आदमी है, पता चल जाएगा, तो उसके भी दिल में ये रहता था यार मैं पूछूं ना पूछूं, पता नहीं किस-किस चीज पे उसने चौथी पास राजा ने साइन कर दिये, फिर धीर धीर राजा को ये बुरा लगने लगा, यार ये मिर को चौथी पास, चौथी पास कहते हैं, तो उसने एक फरजी डिगरी बनवा ली, कहीं से फरजी डिगरी बना के ले आया, एम्मे की, बुला मैं एम्मे हूं, तो लोग डिग्रियम बना के लिए आया हमार हराजा तो लोगों ने आर्टियाई डाली जो आर्टियाई डालता उस पे पच्छिस हजार उपर जुर्माना आपके नेता की बात नहीं कर रहा है आप लोग भी हस आप लोग भी हस सकते हो तो जो आर्टियाई डाले उसको पच्छिस अजार उपर का जुर्माना एक दिन कुछ लोग गई राजा मैं चौति पास राजा के पास बोले जी एक बड़ा धासु आइडिया लेकि की आया है बोले बताओ बोले जी नोट बंदी कर दो रश्टाचार खतम हो जाएका देश स को क्या कह रहे हैं क्या नहीं पर उसे लगा यार कुछ धासू आइडिया होगा उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी वहला सारे नोट बंद पूरे धेश में हाहा कार मच गया तडप गए लोग धंदे बंद हो गए दुकाने बंद हो ग अतंकवाद खतम हो जाएगा ना अतंकवाद खतम हो ना भज्टाचार खतम हो देश बरबाद हो गया वह महान देश जिसका वह राजा बनाता वह देश दस साल पंदरा साल बीस साल पीछे चला जया उस नोट बंद देशे उस चौती पास राजा की वज़े से एक दिन रेती खूब बड़ी हो जाएगी एक किसानों के कानून पास कर दो अब उसको कुछ हकल नहीं थी राजा को अनपड राजा था उसने साइन कर दिये तीन काले कानून पास हो गए किसानों के पूरे देश के किसान सड़कों पे जगह जगह मोर्चे साड़े साथ सु किसानों किसानों की मौत हो गई एक साल गेंगा अंत पंत में राजा को वो कानून वापस लेने पड़े दीरे देश की समस्याएं बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई क्योंकि राजा एरे गेरे इससे पहले एक और राजा आया था मुहम्मद बीन तुगलक वो भी ऐसी करता थ कभी उसने देश की राज़ानी बदल दी कभी बोला मैं चमड़े के सिक्के बनाऊंगा उसी तरह से ये था अनपड़ राजा कुछ भी कुछ भी कर देता था अब राजा को एक दिन लगायार मैं तो राजा बन गया पता नहीं कितने दिन रहूंगा तो उसके गरीबी में जो जीवन उसने जीया था उसे लगाया और पैसे तो कमाने चाहिए पैसे कैसे कमाऊंगा तो जनता आप में छवी खराब होगी तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया और उस दोस्त को बोला कि ऐसा करते हैं कि मैं तो राजा हूं सारे सरकारी ठेके तेरको दिलाऊंगा सारी कमपनियां तेरको दिलाऊंगा सरकारी पैसा तेरको दिलाऊंगा नाम तेरा पैसा मेरा तेर को पूरे उस पे 10% कमिशन तेर को मिलेगा सारा पैसा मेरा दोस्त मान गया दोस्त को क्या दा प्री में पैसा मिलना था दोस्त मान गया उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा जो देश को लूटा जो देश को लूटा सबसे पहले वो दोस्त आया बोला सर सबसे पहले बैंकों को लूटते है बोला वो कैसे यार बैंकों को लूटेंगे तो ये तो ठीक नहीं है बोला नहीं ऐसे करते है आप किसी बैंक के चेर्मेन को बुलाओ उसको बोलो कि वो मेरे को लोन देगा तो बोला लोन देगा तो वापस करना बढ़ेगा वापस कौन करेगा वापस थोड़ी करना है आप राजा हो वापस वूपस नहीं करना लोन दिला दो बस तो राजा ने एक बैंक के चेर्मेन को बिलाया बोला इसको लोन दे तो वो चेर्मेन की सिक्टी पिट्टी गुम हो गया मैं तो मर जाओंगा फ़स जाओंगा वो भाग गया तो फिर उन्होंने ढूंड ढांड के एक ऐसा चेर्मेन चुना जो की सरासर रष्टाचारी जिसके उपर दस पाइलें खुली हुई जिसके उपर दस केज चल रहे हैं उसको बुलाया बुलाया देख तेर को चेर्मेन बना रहे हैं अब तू दस हजार करोड रुपए दे दे इसको लेता तेर को जेल भेजेंगे जेल जाना है कि पैसे दे रहाए उसने जो कहोगे जहां कहोगे साइन कर दूँगा उसने दस हजार करोड रुपए का लोन उसके दोस्त को दी दिया ऐसे करते करते लाख दो लाख करोड रुपए उन्होंने बैंकों से लूट लिये पर राजा ने, चौथी पास राजा ने और उसके दोस्त ने मिलके 2.5 लाग करोड रुपए बैंकों से लूट लिये, अब बैंकों से पैसा लूटने के बाद उन्होंने देश को खरीदना चालो किया, सबसे पहले उन्होंने देश के एरपोर्ट खरीदे, पहले छे एरपोर ने ले ली, फिर इन्होंने पुलिस को भेज भेज के जो लोगों की कंपनिया थी, प्राइवेट लोगों का कंपनिया या बंदूख रख रख के उनकी कंपनिया चीन ली, राजा ने और उसके दोस्त ने, हाँ हा, कार मच गया पूरे देश के अंदर, इतनी महंगाई हो ग पहले पेटरोल 71 रुपे होता था, 97 रुपे हो गया, पहले डीजल 57 रुपे होता था, 90 रुपे लीटर हो गया, जब पेटरोल के दाम बढ़ गया, डीजल के दाम बढ़ गया तो सारी चीजों के दाम बढ़ गया देश के अंदर, हाहा कार मच गया, सब चीजों पर इसने और इसके दोस्त ने कब जाए दूद पहले 46 रुपे होता था 66 रुपे लीटर हो गया बच्चों को माएं दूद पिलाने लाइक निए बची घरों के अंदर छोटे छोटे बच्चों के दूद छीन लिये इसने राजा ने सरसों का तेल 90 रुपे लीटर होता था 214 रुपे हो बताओ धीरे धीरे पूरे देश में हाहा कार मिच गया लोग अब राजा के खिलाफ वाज उठाने लोग उसके खिलाफ बोलने लगे तो राजा ने कह दिया जो मेरे खिलाफ बोलेगा पकड़ के जेल में डाले एक के राजा का नाम गलत ले दिया उसको भी जेल में डाल दिया किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिख दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया किसी जज ने राजा के खिलाफ को यॉडर कर दिया उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया ना जज़ों को उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था, वो सराज्य का एक मुख्यमंत्री था, उनके चेहरे पर भी स्माइल आ गई, उनके चेहरे पर भी उमीद की किरंच आ गई, वो मुख्यमंत्री अपने लोगों का खूब ख्याल रखता था, वो मुख्यमंत्री कटर इमानदार था, वो मुख्यमंत्री कटर देश भक्त था, वो मुख्यमंत्री पढ़ा लिखा था, उस मुख्यमंत्री ने अपने लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पागल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्यमंत्री को कि तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कमपनियों पर कपजा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग जया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ा गर्क मेरी बिजली कमपनिया लुट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसने उसको का खबरदार तो ने बिजली मुफ्त के मुख्यमंत्री नहीं माना दीरे दीरे उस मुख्यमंत्री ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दिये तो राजा ने उसको बुला कि और अरकाया राजा बोला ये क्या कर रहा है तो स्कूलों के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सब ये नी चलेगा इस देश मुख्यमंत्री ने सब के इलाज मुफ्त कर दिया सब के लिए शानदार महला क्लीनि खोल दिये विलाज मुट कर दिया राजा तो बिलकुल ही पागल हो गया धीरे धीरे जंता को पता चला कि राजा कैसा है एक दिन लोगों ने उस राजा को खाड़ के फेंक दिया और लोगों ने एक किसी इमांदार और देश भगत आदमी को महां बिठा दिया और उनकी सरकार आपके और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूदी चौबनी तरक्ति करने लगा तो जैसे हम बच्पन में सुना करते थे मौरल आफ दा स्टोरी का मतलब भई इस कहानी में क्या प्रेर ना मिलती है इस कहानी से इस कहानी से ये प्रेर ना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाँच परक के देखो आपका राजा अनपड़ तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़बड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्या हैं जर आप देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को खा़के फेको नहीं तो कोई समाधान नहीं होगा ए आप एब कि आपकी तमस्यां का कोई समाधान नहीं होगा वह पड़ा करते थे अन्ध ह्यर नöगरी चौपन राजा सवसेल भायजी सवां एखाजा बहुत बहुत शुक्रिया ऐसी और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए और शेयर कीजिए